हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू कलांजली क्रियेशन ओफ आर्ट जिसा कि ट्रेंड्स आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा था कि मैंने शू पॉलिश से स्टोन का टेक्शर दिया था इस बार में आपको ब्रिक्स का एफेक्ट देने दिखाने जा रही हूँ देखिए इस हमें चाहिए शीट्स वाइट और कोई भी लाइट कलर यूज़ कर सकते हैं इस बार मार्केट में अक्रेलिक इस्प्रे कलर एजीली एविलेबल हो जाते हैं और फाइनली स्टेंसिल्स इस टाइप की स्टेंसिल्स आप घर में द्यार कर सकते हैं बिक्स का इफर्ट लेके या किसी भी टाइप का इस टाइप का सबसे पहले शीट के ओपर स्टेंसिल्स रखें और कॉटन की हल्प से कॉटन की हल्प से पूरी शीट पर वैसलीन लगा लें पूरी शीट पर वैसलीन लगाने के बाद आप इसको पेपर रोल्स है इस तरह से एक्स्टर जित्ती भी वैसलीन है इसको निकाल ले और शीट को धीरे साटा देए वाइट कलर की शीट के ओपर भी हम ब्रिक का एफेक्ट ले रहे हैं सेम पैटन से आपको वैसलीन लगानी है यह ध्यान रहे है कि पूरी ब्रिक्स पे अच्छे से वैसलीन लग जाए इसके बाद आप टेबल पर मुखते पर लगाएं इसके बादी शीट रख कर इसके बादी शीट रख कर इसप्रे कलर यूज़ करने से पहले शेक कर लें और शीट पे स्प्रे कर लें आप देख रहे हैं कितना सुंदर कलर का टेक्च्छर आ रहा है इसमार इसके बाद यह वाई शीट रख कर इस वे भी कलर का इफ्रेक्ट लेंगे सेम ब्लैक पे जिसे हमने स्प्रे करा है वह इफ्रेक्ट हम आप देख रहे हैं जहां जहां पर आपने वैसलिन लगाई है उस जगे पर पूरा ड्रॉप्स ट्राइप के आ गई है बाकी एक्स्टा शीट पूरी ग्रीन और ब्लैक हो गई है यह देखिए बनने के बाद इस टाइप से एफेक्ट दिखाई देगा इस शीट का आप कोई इसी भी कलर में यूज करके बना सकते हैं आप लोगों को मेरा ये न्यूव क्रियेशन बहुत पसंद आया होगा कभी आपने सोचा नहीं होगा कि वैसलिंग का यूज हम पेंटिंग में भी कर सकते हैं थेंक्यू थेंक्यू सो मैच